इस डिजाइन में मैंने 32 फंदे डाले हैं इसको बनाना बहुत आसान है इसमें यह शुरू से जैसे मैंने बनाया है डिजाइन वह मैं यहां से दिखाती हूँ इसमें मैंने पहला फंदा सीधा बनना है पिर दूसरा फंदा सीधा बनने के लिए लेके उसमें तीन बार गुमाना है इसलाइसे धागे को फिर दुबारा ऐसे ही तीन बार गुमाना है फिर तीन बार गुमाना है पूरी स्लाई में ऐसे ही तीन बार गुमाते जाना है सारी स्लाई ऐसे ही बनेगी एक, दो, तीन पूरी स्लाई में ऐसे ही करते जाना है बहुत ही असान डिजाइन है, दो सलाई में खतम हो जाएगा, और यह लेडिस कार्डिगन पर बहुत अच्छा लगेगा, बच्चों के स्वेटर पर भी डाल सकते हैं, इसको मफलर में भी डाल सकते हैं, यह जैसे ही तीन तीन बार उपर से घुमा पूरी स्लाई बना लेनी हैं, तीन एक दो तीन यह जो आई इस मैंने फर्स्ट शुरू में डिजाइन डाल लागे नहीं हैं, है यह वहीं से से मैं से बनाना है कि अच्छाई के अच्छाई गैट जाओ जाओ कि अच्छाई नहीं नहीं है ये फस्ट रो बन गई लास्ट फंदे को फिर सीधा ही बन लेना है सिंपल अब हम सेकंड रो में देखेंगे दो रो का ही डिजाइन है और इसमें भी पहला फंदा सीधा ही बनाएंगे और उसके बाद हम जो फंदे घुमा के डाले थे उसके वो तीन फंदे उतार लेंगे ये एक ये दो ये तीन ये तीन उतार लिए इनको फिर वापस इसी सलाई में ले लिया और इनको सीधा ही बन लिया सीधा बुनने के बाद फिर दागी को आगे करेंगे और फिर एक फंदा और सीधा बुन लेंगे इस तरह तीन फंदे ये बन गए ऐसे ही दुबारा से ऐसे करना है तीन फंदे उतार लेने हैं एक दो और ये तीन और इनको वापस इस स्लाई में डाल लेंगे और इसको सीधा बुनेंगे फिर दागा आगे करेंगे और फिर सीधा ही बुन लेंगे फिर ये तीन फंदे दुबारा से बन गए फिर ऐसे ही सेम वन टू एंड थ्री ये तीन उतार लिये तीनों को इसमें डाल लिया और फिर सीधा बुन लिया पहले सिंपल बुना फिर दागा आगे किया फिर सीधा बुन लिया इससे एक फंदा बढ़ जाएगा तीन के तीन फंदे बराबर हो जाएंगे पूरी सलाई यहासे बनाते जाना है एक डो और ये तीन फिर इसको सीधा फंदा बुनेंगे फिर दागा आगे करेंगे फिर दुबारा से सीधा फंदा बुनेंगे इससे ही सारी सलाई बना लेंगे झाल झाल पूरी स्लाइ सेम ऐसे ही बनाते जाना है पूरी स्लाइ सेम एक बनाते जाना है पूरी स्लाइ सेम एक बनाते जाना है और लास्ट फंदा फिर सीधा ही बना लेंगे अब ये धर्ड रो में हमने क्या करना है इसको उल्टावन आएंगे पूरी स्लाइ सेम एक बनाते जाएंगे ये उल्टी स्लाइ बनाएंगे सारी थर्ड रो, फोर्थ रो, फिफ्थ रो, सिक्स्त रो आठ रो उल्टी बनाएंगे आठ स्लाइ उल्टी बनाने के बाद फिर सेम वैसे ही डिजाइन बनाएंगे जो हम मैंने आपको फर्स्ट और सेकेंड रो में बताया है ऐसे ही सारा डिजाइन बनता जाएगा देखे ये डिजाइन ऐसे आएगा सारा सेम इसी तरह बनाते जाना है यह डिजाइन बहुत ही सुंदर लग रहा है देखने में यह सारी स्लाई कम्प्लीट करके सेकेंड रो भी ऐसे ही बनाएंगे उल्टे उल्टे सारी आठ स्लाईयां डालनी है फिर उसके बाद डिजाइन स्टार्ट करना है इस तरह सारा कम्प्लीट स्वेटर बन जाता है यह देखे यह बन गया सारा ऐसे ही बनाएंगे